अगर आप अपने फ़ोन को रीसेट करते हो, रीसेट करने के बाद आप अपने फ़ोन में पुरानी email आईडी को login करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो। जैसे कि आपको अपना email id नहीं पता या आपको पासवर्ड भी नहीं पता, फिर भी आप इजीली कैसे login कर सकते हो। Then इसके लिए आपको वीडियो को फ्री वॉच करना और आपको वीडियो को लाइक करना। सो गाइस चलते हैं वीडियो करते स्टार्ट। जैसे कि आप दोबारा से आप अपने फ़ोन को login कर लेते हो, login कर लेने के बाद फिर आपको अपने प्ले स्टोर पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप अपने प्ले स्टोर पर क्लिक करते हो, लाइक कुछ इस तरह से आपका प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा साइन इन का एक बटन, देन इस पर आपको क्लिक करना। जैसे आप साइन इन पर क्लिक करते हो देन यहाँ पर आपको चेकिंग इन्फो देखने को मिलेगा, यानी कि कुछ समय के लिए आपको वेट करना होगा। अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा ईमेल, यानी कि अगर आपको अपना ईमेल पता नहीं है तो नीचे आपको देखने को मिलेगा फॉरगेट ईमेल, देन इस पर आपको क्लिक करना। जैसे आप फॉरगेट ईमेल पर क्लिक करते हो देन यहाँ पर अब आपको देखने को मिलेगा फोन नंबर, यहाँ पर अब आपको अपना फोन नंबर इंटर कर लेना। जैसे मैं अपना फोन नंबर इंटर कर लेता हूँ, कुछ इस तरह से आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर कर लेना। देन नीचे आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना। जैसे इस पर आप क्लिक करते हो अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा first name and last name, यानी कि आपने अपना email आईडी login करते टाइम जो भी आपने अपना फर्स्ट नेम इंटर किया था वो यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम इंटर कर लेना होगा। देन नीचे आपको देखने को मिलेगा लास्ट नेम, यहाँ पर आपको अपना लास्ट नेम इंटर कर लेना। जैसे आप इंटर कर लेते हो देन नीचे अब आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना। जैसे आप नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करते हो अब यहाँ पर आपको कुछ समय के लिए वेट करना होगा। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हो, लाइक कुछ इस तरह से आपकी टोटल email आईडी login हो जाएंगी, यानी कि इस मोबाइल नंबर से जितनी भी email आईडी आपने login किया था टोटल email आईडी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ से आप जिस भी अकाउंट को login करना चाहते हो उस email आईडी को सेलेक्ट कर लेना होगा। जैसे मैंने यहाँ से इस email आईडी को सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट कर लेने के बाद अब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इंटर योर पासवर्ड, यानी कि यहाँ पर अब आपको अपने email आईडी का पासवर्ड इंटर करना होगा। अगर आपको पासवर्ड पता नहीं है तो यहाँ से आप फॉरगेट भी कर सकते हो, बट मैं आपको डिस्क्रिप्शन में फॉरगेट पासवर्ड का लिंक दे दूंगा, वहां से आप वीडियो देखने के बाद इजीली फॉरगेट कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड इंटर कर लेता हूँ, कुछ इस तरह से आपको भी अपना पासवर्ड इंटर कर लेना। देन नीचे आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना। जैसे आप नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करते हो अब यहाँ पर आपको देखने को वेलकम, यानी कि यहाँ पर आपका email आईडी देखने को मिल जाएगा। देन नीचे आपको I agree पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप I agree पर क्लिक करते हो देन यहाँ पर आपको चेकिंग इन्फो देखने को मिलेगा, यानी कि यहाँ पर आपकी email आईडी login हो जाएगी। इस तरह से आप अपनी email आईडी को login कर सकते हो। आपको वीडियो को लाइक करना होगा।